Welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? आपका मेरे किचन में स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे cheese omelette. ये बहुत इजी और सिंपल रेसिपी है। इसके लिए मैं ले रही हूँ दो अंडे, बारीक कटा हुआ प्याज और एक हरी मिर्च, धनिया, मोज़रेला चीज़ और लाल मिर्च। तो चलिए शुरू करते हैं cheese omelette बनाना। तो हम दोनों अंडे को निकाल लेते हैं। मैं दो अंडों का ही ऑमलेट बना रही हूँ। इसको अच्छी तरह से हम फेंट लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने अंडों को अच्छी तरह से फेंट लिया है, लेकिन हम इसमें मसाला नहीं डालेंगे क्योंकि इसमें अच्छी तरह से वो ब्लेंड नहीं होता है। तो हम इसको साइड में रख देंगे। ये मैंने एक ऑनियन बारीक कटा हुआ लिया है, प्याज, एक हरी मिर्च ली है। इसमें मैं थोड़ा सा नमक डालूंगी, स्वाद अनुसार आप डाल सकते हैं अपने हिसाब से। थोड़ी सी काली मिर्च मैं डालूंगी, इसको ब्लैक पेपर भी बोलते हैं। थोड़ी सी काली मिर्च, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे हम, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। और इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि ये मसाले अच्छी तरह हमारे प्याज और हरी मिर्च को लग जाएं। देख सकते हैं कि ये मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं प्याज और हरी मिर्च के साथ। तो हम ये मिक्सचर हमारे अंडों में डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जितना हम विस्क करेंगे या ब्लेंड करेंगे उतना ही वो फ्लफी होगा, यानी फूलेगा। तो ये मैंने अच्छी तरह से इसको फेंट लिया है। इसमें मैं डालूंगी थोड़ा सा धनिया, इससे अच्छा स्वाद आ जाता है। वापस एक बार इसको हम मिक्स करेंगे।
तो हमारा ये बैटर बन चुका है और अब हम ऑमलेट बनाएंगे। तो मैंने मीडियम फ्लेम पे पैन रख दिया है। आप चाहें तो तेल या बटर किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं तेल डाल रही हूँ। जैसे ही तेल गर्म हो जाए आप इसमें ऑमलेट डाल देना। तो हमारा तेल गर्म हो चुका है, मैं इसमें ऑमलेट डाल रही हूँ। इसको हम अच्छी तरह से मीडियम हाई फ्लेम पे पका देंगे। ये बहुत ही यमी होता है। तो ये हमारा ऑमलेट अच्छी तरह से पक रहा है और ये इतना यमी लगता है और ये सभी को पसंद होता है, छोटे बच्चों से लेके बड़े बूढ़ों तक हर सीज़न में खाया जाता है। आप उसको ब्रेड के साथ खा सकते हैं, चपाती रोल के साथ खा सकते हैं। तो मैं अभी इसको पलट देती हूँ। मैं थोड़ा तेल ऊपर से डाल रही हूँ ताकि हम जब पलटे तो नीचे तेल डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो थोड़ा सा डाल देती हूँ ऊपर से। तो आप देख सकते हैं मेरा ऑमलेट ऑलमोस्ट पक गया है। मैं अभी इस पे मोज़रेला चीज़ डालूंगी। अब हम इसको टर्न करेंगे। वाह, इसका कलर कितना अच्छा आया है। ये बहुत ही अच्छा दिख रहा है और टेस्टी भी है। तो आप ज़रूर ट्राई करके मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना आपको कैसा लगा। आप भी खाइए, बच्चों को भी खिलाइए। तो हम दूसरे साइड से इसको पका रहे हैं। तो हम लो फ्लेम रखेंगे ताकि हमारा चीज़ जो है वो जल ना जाए। तो हमारा cheese omelette अच्छी तरह से दोनों साइड से पक गया है। अभी हम इसको प्लेट में सर्व कर देंगे। तो हमारा ये cheese omelette बन चुका है। हम इसको सॉस के साथ सर्व करेंगे। आप चाहे तो जैसे मैंने कहा आप रोटी के साथ भी खा सकते हैं। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो ज़रूर ट्राई करना, लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलना। Thank you very much.